Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं physical education competitive exams, TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर उन्यासी है एंड volleyball से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे previous year MCQ question series दिए जाते हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सिवांथी गोल्ड कप किस खेल से संबंध रखता है? तो किससे संबंध रखता है? Volleyball से। सिवांथी गोल्ड कप जो है volleyball खेल का एक महत्वपूर्ण टूर्नामेंट है। अन्य में federation cup, India gold cup, Asia cup आदि टूर्नामेंट है। नेक्स्ट है, volleyball के इंडोर खेल परिसर की छत की ऊंचाई एफ आई वी बी नियम के अनुसार किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में होती है। तो दोस्तों, volleyball खेल में छत की ऊंचाई साढ़े बारह मीटर होती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एंड दोस्तों, वहीं पे बैडमिंटन की छत की ऊंचाई नौ मीटर होती है एंड बास्केटबॉल की छत की ऊंचाई सात मीटर होती है, इसके ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, volleyball कोर्ट के लिए न्यूनतम ऊंचाई क्लियरेंस है, तो न्यूनतम सात मीटर है दोस्तों, और वैसे अंतर्राष्ट्रीय मैचों के लिए साढ़े बारह मीटर है, तो साढ़े बारह मीटर ही यहाँ पे जैसा क्वेश्चन पूछेगा वैसा आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, volleyball कोर्ट के रेखांकन में लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? तो volleyball में लाइन की चौड़ाई पाँच मीटर होती है। दोस्तों, सभी खेलों की लाइन की मोटाई के बारे में एक वीडियो मैं बनाऊं बनाई हूँ, उस वीडियो को जाके देख लीजिए। जैसा कि दोस्तों, volleyball की शुरुआत अठारह सौ पंचानवे में विलियम जी मोर्गन द्वारा किया गया एंड यह ऐसा खेल है जो हाथों से खेला जाता है। इसका नाम volleyball इसलिए पड़ा क्योंकि इस खेल में गेंद को जमीन पर टप्पा खाने नहीं दिया जाता है। गेंद ऊपर ही ऊपर हाथ के प्रहार से जाल के एक तरफ से दूसरे तरफ खिलाड़ियों द्वारा फेंकी जाती है। Volleyball खेल के मैदान की लंबाई अठारह गुणे नौ मीटर होती है एंड सभी लाइनों की मोटाई पाँच सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है, volleyball कोर्ट की माप क्या है? तो volleyball की कोर्ट की माप क्या है? अठारह गुणे नौ मीटर होती है। अठारह ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट है, volleyball में टॉप स्पिन के कारण होता है।
टॉप स्पिन के कारण क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, निम्न कोण उछाल होता है। टॉप स्पिन के कारण निम्न कोण उछाल होता है, यानी volleyball में टॉप स्पिन निम्न कोण उछाल पैदा करता है, जिससे बॉल की ऊंचाई तेजी से घटती है तथा विरोधी टीम को संभालने और रिबाउंड करने हेतु बहुत कम समय मिल पाता है। Volleyball के खेल में टॉप स्पिन का प्रयोग खिलाड़ी स्पाइकिंग या सर्विस के दौरान करते हैं। नेक्स्ट है, टेनिस सर्विस किस खेल में होता है? तो किस खेल में होता है? Volleyball में। अन्य कौशल है volleyball में जैसे टेनिस सर्विस, पासिंग और प्लेसिंग में है chest pass, under arm pass, overhead pass and spiking एवं अटैक अथवा स्मैशिंग भी है एंड बूस्टिंग, ब्लॉकिंग तथा रिवर्स नेट बॉल आदि है। Volleyball सर्विस में volleyball सर्विस volleyball में के मूल कौशलों में से एक है सर्विस। इसमें सर्विस करने वाले खिलाड़ी की गतिविधि ठीक वैसी होती है जैसे कि टेनिस खेल में सर्विस करते हुए खिलाड़ी की। सर्विस देने वाला खिलाड़ी सर्विस एरिया में खड़ा होता है, उसका एक पैर दूसरे पैर से आगे होता है तथा शरीर के आगे का भार, शरीर का जो भार होता है आगे वाले पैर पर होता है नेट की तरफ। इसमें spiker, tennis service, rotation, hook service, forearm pass, blocking, volley pass, dig pass, switch, booster आदि इसकी शब्दावलियां हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन volleyball का मूलभूत कौशल है? तो कौन है? Option number C overhead pass मूलभूत कौशल है। नेक्स्ट है, निम्न में से एंटीना किसका भाग है? तो एंटीना किसका भाग है दोस्तों? Volleyball में। Volleyball में जो नेट के दोनों ओर एक लंबवत दो लचीली छड़ियों का विस्तार होता है और बॉल को एंटीना के बीच से गुजरना आवश्यक होता है। एंड दोस्तों इस volleyball इस एंटीना का जो एंटीना जो होता है इसकी लंबाई एक अस्सी मीटर होता है, एक दशमलव आठ जीरो मीटर एंड इसका व्यास एक सेंटीमीटर होता है। एक दशमलव आठ जीरो मीटर जो इसका लंबाई होता है उसमें से एक मीटर नेट में होता है और अस्सी सेंटीमीटर नेट के ऊपर निकली हुई होती है। और एंटीना लाल और सफेद दो रंगों का होता है, उसमें से दस मीटर दस सेंटीमीटर लाल व दस सेंटीमीटर सफेद होता है। नेक्स्ट है, किस खेल में, नेक्स्ट है volleyball में गेंद का वजन कितना होता है?
तो volleyball में गेंद का वजन कितना होता है? दो साठ से दो अस्सी gram. Option number D correct होगा। एंड दोस्तों गेंद की परिधि कितनी होती है? पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर। एंड पुरुषों के लिए जाल की ऊंचाई भूमि से कितनी होती है? दो दशमलव चार तीन मीटर और महिलाओं के लिए दो दशमलव दो चार मीटर। और खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या छह होती है, अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या छह होती है, कुल बारह खिलाड़ी। नेक्स्ट है आपको एक दूसरे से मिलान करना है, जैसे कि इसमें दिया है हैंडबॉल का वजन पुरुषों के लिए कितना होता है, तो 425 से 475 ग्राम, ए का टू हो जाएगा। दूसरा है बी है फुटबॉल का वजन, फुटबॉल का वजन कितना होता है दोस्तों? फुटबॉल का वजन जैसा कि तीन सौ छियानवे से चार सौ तिरपन ग्राम होता है, चौदह से सोलह अंश, बट यहाँ पे 410 से 450 ग्राम दिया है न्यूनतम, तो यहाँ पे वो मान होगा, तो बी का फोर हो जाएगा। सी है बास्केटबॉल का वजन महिला के लिए कितना होता है, तो कितना होता है 510 से पाँच सौ तीस सड़सठ ग्राम, सी का थ्री हो जाएगा। और डी है volleyball का वजन, तो volleyball का वजन होता है दो साठ से दो अस्सी ग्राम, डी का वन हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है volleyball का सर्विस क्षेत्र लंबा होता है, कितना लंबा होता है? नौ मीटर लंबा होता है, जितना मैदान की चौड़ाई होती है। नए नियम के अनुसार volleyball में सर्विस क्षेत्र नौ मीटर होता है लंबा, और volleyball मैदान की लंबाई और चौड़ाई अठारह गुणे नौ मीटर एंड जो कि चारों तरफ तीन मीटर चौड़े फ्री जोन से घिरा होता है, मैदान के चारों तरफ तीन मीटर चौड़ा फ्री जोन होता है। नेक्स्ट है लिबरो किस खेल में पाया जाता है, तो किसमें पाया जाता है? Volleyball में। लिबरो जो है volleyball खेल से संबंधित है, यह केवल पीछे से पीछे की पंक्ति का विशेष रक्षात्मक खिलाड़ी होता है। वह बॉल को आक्रमण क्षेत्र से स्मैश नहीं कर सकता, आक्रमण क्षेत्र से स्मैश नहीं कर सकता, आक्रमण क्षेत्र के आगे जाकर कर सकता है। उसकी यूनिफॉर्म भी बाकी खिलाड़ियों से अलग होती है। यह रोटेशन में भाग नहीं ले सकता, यह कहीं से भी आक्रमण क्रिया नहीं कर सकता, चाहे वह कोर्ट में हो या फ्री जोन में। यह खिलाड़ी न सर्विस कर सकता है, न ब्लॉक में भाग ले सकता है और न ही आगे के खेल क्षेत्र में स्मैश हेतु गेंद तैयार कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball में लिबरो खिलाड़ी के लिए कौन सा कथन सत्य है? वह सर्विस नहीं कर सकता है, बी है वह ब्लॉकिंग कर सकता है, सी है वह फ्रंट कोर्ट से आक्रमण कर सकता है, डी है अटैक लाइंस के आगे जाकर स्मैश कर सकता है। तो कौन इसमें कथन सत्य है कि वह सर्विस नहीं कर सकता है? Option number A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball मैच में एक से चार सेट तक प्रति टीम कितना टाइम आउट कितने समय तक के लिए ले सकती है? तो इसमें दो टाइम आउट प्रति सेट में तीस सेकेंड का ले सकती है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक volleyball का आविष्कार किसने किया? तो किसने किया? विलियम जी मॉर्गन ने किया। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। और अठारह सौ पंचानवे में इन्होंने खोजा। और विलियम जी मॉर्गन जो है होलियो स्थित वाईएमसीए के जिम्नेजियम में शारीरिक शिक्षा निदेशक थे। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में अंतर्राष्ट्रीय volleyball संघ की स्थापना हुई और वर्तमान में इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड। एंड भारतीय volleyball संघ यानी कि volleyball फेडरेशन ऑफ इंडिया की गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। नेक्स्ट है volleyball, नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय volleyball फेडरेशन का गठन हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में पेरिस फ्रांस में। नेक्स्ट है volleyball का जन्मदाता देश है, कौन सा जन्मदाता देश है? अमेरिका। और किसने खोजा था? विलियम जी मॉर्गन ने अठारह सौ पंचानवे में। नेक्स्ट है volleyball में मांगा गया टाइम आउट कितने समय के लिए होता है दोस्तों? तो तीस सेकेंड के लिए होता है। प्रत्येक सेट में दो टाइम आउट तीस तीस सेकेंड का दिया जाता है। एंड दोस्तों इसके अतिरिक्त एक टेक्निकल टाइम आउट होता है, जब लीडिंग टीम जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में साठ साठ सेकंड के दो अतिरिक्त टेक्निकल टाइम आउट दिया जाता है जब लीडिंग टीम आठ या सोलह अंक पर पहुंचती है, परंतु निर्णायक यानी पांचवी सेट में कोई टाइम आउट नहीं दिया जा सकता। नेक्स्ट है volleyball में टेक्निकल टाइम आउट का समय कितना होता है? तो कितना होता है? साठ सेकेंड का। नेक्स्ट है volleyball टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कितने होते हैं? छह होते हैं। छह टीमें होती हैं, छह स्थानापन्न होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है बूस्टर संबंधित है, तो बूस्टर किससे संबंधित है? Volleyball से। बूस्टर एक प्रयुक्त शब्द है volleyball में। वह खिलाड़ी जो स्मैशर के लिए बॉल को ऊपर उठाता है, जो बॉल को ऊपर उठाता है स्मैशर के लिए, बूस्टर कहलाता है। Volleyball खेल में प्रत्येक टीम में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या छह, अतिरिक्त भी छह होते हैं, कुल बारह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है अटैक लाइन किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? Volleyball से। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी लाइन volleyball से संबंधित है? तो attack line, option number C. Next है, volleyball कोर्ट को विभाजित करने वाली रेखा कहलाती है, क्या कहलाती है? Central line. नेक्स्ट है, volleyball में स्मैशिंग इस नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? स्पाइकिंग। नेक्स्ट है, बीच volleyball में एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या होती है, कितनी होती है? दो होती है। नेक्स्ट है, volleyball में स्थानापन्न खिलाड़ी कितने होते हैं? तो छह स्थानापन्न होते हैं। और खेलने वाले कितने होते हैं? छह। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। एंड दोस्तों, volleyball खेल में जो जाल होता है उसकी लंबाई एंड चौड़ाई कितनी होती है? नौ दशमलव पाँच जीरो मीटर एंड चौड़ाई एक मीटर होती है। और जाल की पुरुषों के लिए ऊंचाई कितनी होती है? दो दशमलव चार तीन मीटर और महिलाओं के लिए दो दशमलव दो चार मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball में महिलाओं के लिए नेट की ऊंचाई होती है, कितनी होती है? दो दशमलव दो चार मीटर। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए volleyball में नेट की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? तो दो दशमलव चार तीन मीटर। नेक्स्ट है, volleyball में दोनों पोलों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दोनों पोलों के बीच ग्यारह मीटर की दूरी होता है, ठीक है। और पोल की ऊंचाई कितनी होती है दोस्तों जमीन से? दो दशमलव पाँच पाँच मीटर। और दोनों पोल साइड लाइन से तीन फीट बाहर होते हैं। एंड दोनों साइड लाइन के मध्य की दूरी नौ मीटर होती है, अतः दोनों पोल के मध्य दूरी ग्यारह मीटर, नौ प्लस एक एक, साइड लाइन से एक एक मीटर दूरी होता है, यानी साइड लाइन से जो पोल की दूरी होती है वो एक एक मीटर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, volleyball में हॉल की ऊंचाई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या होती है? तो कितना होता है? साढ़े बारह मीटर। नेक्स्ट है, नए नियमों के अनुसार volleyball में के एक गेम के पहले चार सेटों में अधिकतम पॉइंट होता है, पहले चार सेटों में पच्चीस पच्चीस पॉइंट होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। और पांचवा सेट में पंद्रह अंक का होता है। नेक्स्ट है, किस खेल में overhand service, round service, side arm floating service और ओवरहेड फ्लोटिंग सर्विस जैसे शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो volleyball में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, volleyball में सिर से ऊपर बॉल का पास देने में क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, दोनों हाथों की उंगलियों का प्रयोग किया होता है।
ओवरहेड पास में देने के लिए दोनों हाथों, दोनों हाथ चेहरे के सामने होगा, कोहनियाँ मुड़ी हुई होंगी तथा शरीर के काफ़ी पास होनी चाहिए, माथे के सामने तथा उंगलियों की टिप्स से पास देना चाहिए। ऐसा करते हुए घुटने तथा बाजू पास देने की दिशा में खुलने चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Volleyball से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में, वो सभी क्वेश्चंस यहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियोज बनाती रहूँ। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।